Hi everyone, welcome back to my channel. आज मैं STEP BY STEP दिखाने वाली हूँ आपको makeuptutorial स्मोकी आईज़। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम प्राइमर यूज़ करेंगे और अपने फेस को हाइड्रेट करेंगे। आप कोई भी प्राइमर यूज़ कर सकते हो। मैं प्राइमर यूज़ कर रही हूँ स्टे क्वर्की का लिक्विड प्राइमर है और मैं पूरे फेस पे ही अपने पूरे फेस पे लगा लूँगी, नेक पे भी लगा लूँगी और अच्छी तरह हम मसाज कर लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप है फाउंडेशन और मैं पर्पल का और मेबेलिन का मिक्स मैच करके लगाऊंगी क्योंकि ये मेरा येलोइश कलर है और एक थोड़ा वाइट कलर है, तो दोनों मिक्स करके मेरे बिल्कुल सेम मेरे कलर का हो जाता है। आप ये देख सकते हो मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। दो तीन ड्रॉप्स मैंने उसकी ली, दो तीन ड्रॉप्स उसकी ली और ये दोनों मिक्स करके आप ये एक अच्छा सा, अगर आपके पास गलती से कोई डार्क या लाइट कलर आ जाता है तो आप मिक्स मैच करके आप फाउंडेशन तैयार कर सकते हो, जैसे कि मैंने किया है। तो आप ये देख सकते हो सेम, आ, बिल्कुल मैं अपने नेक पे भी लगा रही हूँ और अपने पूरे फेस पे भी लगा लिया है। तो ये मैं अच्छी तरह ब्यूटी ब्लेंडर तो मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ आज। आज मैं कर रही हूँ एक फ्लॉपी मैक का बहुत अच्छा ये स्पॉन्ज है जो कि मैं इससे ब्लेंड करूँगी। इसे भी मैंने भिगा के अच्छी तरह निचोड़ लिया था, उससे मैंने अच्छी तरह अपने फेस पे लगा लिया है। इसके बाद आपको पता ही है नेक्स्ट स्टेप हमारा हमेशा यही होता है कि अपने फाउंडेशन को अच्छी तरह सेट करना, नहीं तो क्रीज लाइन आ जाती है तो उससे मेकअप अच्छा नहीं होता है, तो इसलिए हम यही करेंगे। अब हमारी आईब्रो की बारी है, जो आईब्रो फिल करना है आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। अच्छी तरह आप स्टार्टिंग से बिल्कुल आईब्रो कभी भी नहीं स्टार्ट करना है, जहाँ से मैंने स्टार्ट किया है वहीं से आपने प्रोडक्ट रख के अपना फिल करना है आईब्रो को हमेशा, नहीं तो वो ओड लगती है, अलग सी लगती है और बहुत ही ज़्यादा गंदी लगती है। तो आप ये आगे का हिस्सा छोड़ के अपने आईब्रो को फिल कर लेंगे। स्पूली की मदद से आप अच्छी तरह कॉम कर लेंगे। अब हम अपनी आईब्रो को क्लीन करेंगे। मैंने यूज़ किया है प्रो कंसीलर एले गर्ल का येलो करेक्टर, जो सारे अपने आईब्रो कंसीलर मैं यूज़ करती हूँ, मैं यही वाला यूज़ करती हूँ हमेशा। और अच्छी तरह मैं ब्लेंड कर लूँगी उसी स्पॉन्ज से जो मैंने अभी पहले यूज़ किया था। आप अपने आईब्रो को अच्छी तरह शेप दे देंगे जिस तरीके से मैं कर रही हूँ उसी तरीके से क्लीन कर लेंगे। पूरे आई लिड एरिया पे आप कंसीलर लगा लेंगे आई शेडो से पहले। और मैं ये यूज़ कर रही हूँ कलर पॉप का ब्रश।
अब मैं स्टार्ट करूँगी गुड एज़ गोल्ड। ये कलर पॉप की पैलेट है जो कि मेरे को बहुत लोगों ने बोला था कलर पॉप से प्लीज़ आप कोई मेकअप क्रिएट कीजिए। तो मैंने इस पैलेट से सबसे लाइट कलर लिया है जिसको अपने लिड एरिया पे लगा रही हूँ। अब मैंने कलर पॉप की रेनबो पैलेट ली है जिससे मैं थोड़ा स्काई ब्लू कलर अपना क्रीज लाइन पे अच्छी तरह ब्लेंड करते हुए लगा रही हूँ। ब्रश में वही यूज़ कर रही हूँ जो कलर पॉप का मैं आपको बंडल दिखाया था। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है तो मैं आई बटन पे दे दूँगी, आप देख लेना कलर पॉप हॉल। अब मैं next brown, dark brown colour ले रही हूँ उसी पैलेट से, जो आप आउटर कॉर्नर पे प्रोडक्ट रखोगे और इनर कॉर्नर की तरफ आप अपना ब्लेंड करते हुए जाओगे। और ये है पेंसिल ब्रश जो कि आपकी क्रीज लाइन पे बहुत ही अच्छा आ, मतलब शेप दे देता है। और एक फ्लफी ब्रश से आप इसको अच्छी तरह दोनों को स्मज कर लेंगे ताकि एक हार्श लाइन ना दिखे। अब मैं लोअर लैश पे भी अपने ब्लेंड कर लूँगी ये वाला ही कलर जो मैंने अभी आउटर कॉर्नर पे लगाया है। इनर कॉर्नर पे गोल्डन कलर हाईलाइट कर लिया है मैंने। और अब मैं अपने लिड एरिया पे लगा रही हूँ गोल्डन कलर जो कि बहुत सुंदर लग रहा था ये लगाने के बाद। इसकी पैलेट की पिगमेंटेशन बहुत अच्छी है, आप देख सकते हो। और एक एंगल ब्रश लेके मैंने ब्राउन कलर लिया है। लाइनर मैंने स्किप कर दिया इसको, लाइनर के बदले लगा रही हूँ मैं एक ब्राउन कलर लेके। आप अच्छा सा स्मोकी लुक भी दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि लाइनर लगाना है बहुत ज़रूरी। वाइट लाइनर वाइट काजल लेकर मैं लगा रही हूँ, बहुत ही अच्छा स्टे क्वर्की का ही काजल है। नेक्स्ट स्टेप है मेरा आई लैशेज़ जो कि सबसे बेस्ट और पूरा लुक ही चेंज कर देता है, आप ये देख सकते हो। आ, ये मैं हुडा ब्यूटी की समांथा आई लैश यूज़ करती हूँ, तो आप ये देख सकते हो बहुत ही अच्छी आई लैशेज़ है और I look बिल्कुल चेंज हो जाता है आई लैशेज़ लगाने के बाद। तो आप स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर सकते हो और आपने लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। और भी अब मैं इसके बाद लगाऊंगी Benefit roller lash mascara Benefit का, और अच्छी तरह मैं उसको दोनों आई लैशेस को साथ में मिक्स करके लगा लूँगी। अब ये कलर बार का बहुत अच्छा फेवरेट ब्लशर है जो कि मेरे मेकअप से मैच खाता है, तो मैंने ये ब्लशर लगाया है। और इसके बाद मैं कंटूरिंग कर रही थी नोज़ पे और हल्का सा चिक पे। अब ये लैक्मे की आ, बहुत प्यारी सी लिपस्टिक का कलर है जो कि पाउडरी लिपस्टिक है जो मैं अपने शेप दे रही हूँ अपने लिप्स को, और आप इसको अच्छी तरह स्मज करते हुए लगा सकते हो। और मैं अपने फिंगर की मदद से बहुत ही ईज़िली वो कर रही हूँ ताकि जो एक्स्ट्रा है वो निकल जाए।
Lipstick. Next step final look जो हमारा है वो है ओफ्रा का हाइलाइटर, जो कि मेरा फेवरेट है। तो हम दोनों साइड लगाएंगे, आप ये देख सकते हो बहुत अच्छा लुक दे देते हैं। तो अब ये मेरा फाइनल लुक आप देख सकते हो इसके बाद, और फिर बता सकते हो कि कैसा लगा आपको ये मेरा makeup, full makeup step by step आपको मैंने बताया। अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो प्लीज़ गाइज़ आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, KAAMINI RAJPUT मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। आपको ये वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताना। प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब कर लेना नए हो तो, और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय गाइस।